हाय एवरीवन, तो आज मैं आप लोगों के साथ वेडिंग एंड पार्टी मेकअप आप कैसे करें इजीली खुद और बहुत ही अफोर्डेबल प्रोडक्ट के साथ ये शेयर करने वाली हूँ। इस लहंगे का रिव्यू मैं ऑलरेडी अपने चैनल पे शेयर कर चुकी हूँ, बट ये लुक मैंने कैसे क्रिएट किया आज मैं यही आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ ब्लॉसम कोचर का ये अंडर आई जेल। इसकी अंडर आई क्रीम भी मैं यूज़ कर चुकी हूँ और जेल भी, ये दोनों ही बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। मेकअप से पहले हम ये लगा लेंगे। उसके बाद अपने फ्लॉलेस मेकअप के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है प्राइमर लगाना। अगर आपके पास प्राइमर नहीं है तो आप एलोवेरा जेल भी लगा सकते हैं। फिर मैं यहाँ पे लगा रही हूँ मेकअप बेस, जो कि मेरा कलर एसेंस का है। पूरे फेस पे मैं अच्छे से टैप कर लूँगी ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से और उसके बाद मर्ज कर दूँगी अच्छे से उसको पूरी अपनी स्किन में। कलर एसेंस का ये जो मेकअप बेस है ये आपके मेकअप को बहुत ही अच्छा बनाएगा, आपके फाउंडेशन को बहुत अच्छा कवरेज भी देगा। उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मी ऑन का अपना ये फाउंडेशन, जो कि मेरा फेवरेट है पार्टी के लिए, मेकअप के लिए, इवन रेगुलर में भी अगर आप इसको लगा के जाते हैं तो ये काफ़ी अच्छी you know finishing आपको देने वाला है। अच्छे से अपनी स्किन पे ये भी ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मर्ज करने के बाद अब हमारी बारी आती है आई मेकअप करने की। कोई भी आप ब्रश ले लीजिए या फिर आप फिंगर की हेल्प से भी कर सकते हैं, जैसे भी आपको कंफर्टेबल हो। थोड़ा सा मैंने गोल्डन आई शेडो लेकर अपनी पूरी आई पे स्प्रेड कर लिया और, और अब मैं पिंक आई शेडो लेके सिर्फ अपने आईलिड के कॉर्नर पे ही पिंक लगाऊंगी, क्योंकि मेरा lehenga pink and green colour का था विद गोल्डन टच। तो मैंने यहाँ पे गोल्डन और पिंक कलर का ही आई मेकअप किया है। आप चाहें तो यहाँ पे ग्रीन आई लाइनर या ग्रीन शिमर भी लगा सकते हैं। अब मैंने वो पिंक जो आई शेडो था उसको थोड़ा सा गोल्डन में भी मिक्स करने की कोशिश करी है ताकि मेरी आईज़ जो हैं वो अट्रैक्टिव लगें। उसके बाद मैं यहाँ पे ब्लश ऑन लगा रही हूँ। आपके पास जो भी ब्लश ऑन है आप लगा सकते हैं और आपको दो मेथड से ब्लश ऑन लगाना है, इससे बहुत ही अच्छा स्प्रेड होगा ब्लश ऑन। अब नेक्स्ट स्टेप यहाँ पे हमारा है आईब्राउज को फिल करने का। तो अगर आपकी आईब्राउज ऑलरेडी शेप्ड अप हैं तो आप ये स्किप कर सकते हैं स्टेप, बट मेरी आईब्राउज शेप्ड अप नहीं है तो यहाँ पे मैं पेंसिल की हेल्प से आईब्राउज को शेप अप कर लूँगी। अब मेरे पास ये एक शिमर का पैलेट है जिसमें काफ़ी सारे शेड्स हैं, तो इसमें से मैं सिल्वर शेड लेके अपनी नोज़ में, अपने चीक्स पे और फोरहेड पे लगा लूँगी, क्योंकि इससे मेकअप का लुक बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। अब लास्ट स्टेप है हमारा यहाँ पे लिपस्टिक का, जिसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ liquid lipstick पिंक कलर की, क्योंकि जैसा मैंने बताया मेरा लहंगा पिंक कलर का था और इससे बहुत ही जो मेकअप है वो वाइब्रेंट लगता है, एकदम क्लासी मेकअप लुक आता है। और आप चाहें तो आप पहले लिप लाइनर की हेल्प से अपने लिप्स को आउटलाइन कर सकते हैं और फिर ये अप्लाई कर सकते हैं, बट यहाँ पे मैं डायरेक्टली ही अप्लाई कर रही हूँ और लिपस्टिक लगाने के बाद मेरा मेकअप लुक होगा कंप्लीट। अभी लास्ट स्टेप बचा है जो कि मैं बहुत अपनी वीडियो में यूज़ करती हूँ और मैं बताती हूँ कि मेरा फेवरेट स्टेप है। यहाँ पे मेरे पास लूज़ ग्लिटर था गोल्डन कलर का, वो मैं अपने पूरे आई पे स्प्रेड कर लूँगी।
जो भी मेरा आई मेकअप मैंने किया है उसके ऊपर मैं अच्छे से ये गोल्डन शिमर स्प्रिंकल कर लूँगी। आप ये हैंड से भी कर सकते हैं, यहाँ पे मैं ब्रश की हेल्प से ये कर रही हूँ। इससे बहुत ही अच्छा लुक आता है अगर आप नाइट में वेडिंग्स या पार्टी अटेंड करने जा रहे हैं। और इस मेकअप लुक की एक खासियत यह है कि अफोर्डेबल प्रोडक्ट तो मैंने यूज़ किए हैं, साथ ही बहुत ही क्विक ये मेकअप हो जाएगा, आप ईजिली खुद क्रिएट कर सकते हैं। और ये मेकअप ना आप Indo western dress, western dress के साथ भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मैंने एक्स्ट्रा जो शिमर था वो हटा दिया है और मेरा मेकअप लुक बिल्कुल हो चुका है। अब बारी आती है हेयर की, तो यहाँ पे मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि मैंने कैसे जूड़ा बनाया था। पहले आप अपने बालों को अच्छे से टैंगल फ्री कर लीजिए, आपके बालों में एक भी टैंगल नहीं होना चाहिए। बीच से पार्टिंग करके आप सारे बालों को पीछे ले जाइए और फिर से एक बार कोम कर लीजिए, क्योंकि आगे जो है हमारे बेबी हेयर होते हैं तो बेबी हेयर को हमको बैठाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप यहाँ पे एलोवेरा जेल या कोई भी हेयर स्प्रे यूज़ कर सकते हैं। पीछे मैं अपने बालों को कुछ ऐसे रबर बैंड की हेल्प से आ, कर लूँगी टाई। बट क्योंकि यहाँ पे मैं इंडियन लुक क्रिएट कर रही हूँ और मेरे को वहाँ पे यूज़ करना है आर्टिफिशियल गजरा और जूड़ा बनाना है, तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि मैं अपनी जो भी नेकलेस है, जो भी ज्वेलरी है रिक्वायर्ड वो पहन लूँ, क्योंकि जूड़ा बनने के बाद नेकलेस को अपने नेक में डालना बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। तो वो करने के बाद मैं अपने बालों को अच्छे से पीछे एक नॉर्मल जो हमारा रबर बैंड होता है जो हम पोनीटेल बनाने के लिए यूज़ करते हैं, मैं उससे टाई कर लूँगी कुछ इस तरीके से। एक ट्रिक मैं यहाँ पे आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, अगर आप अपने दोनों हैंड्स की हेल्प से कुछ ऐसे पकड़ के रोल करेंगे बालों को और फिर आप अपने रबर बैंड की हेल्प से उसको वहाँ पे टाई कर लीजिए, ऐसे में आप जो भी हेयर एसेसरी यूज़ कर रहे हैं वो कभी भी निकलेगी नहीं, आपके बाल नहीं निकलेंगे, आपका जूड़ा लूज़ नहीं होगा। उसके बाद जो भी मेरे ईयर के पीछे के एक्स्ट्रा बाल हैं उनको मैं टिक टैक या बॉबी पिन की हेल्प से ऐसे सिक्योर कर लूँगी, क्योंकि ये जूड़े तभी अच्छे लगते हैं और लुक तभी आता है जब आपका जो हेयर स्टाइल है वो एकदम नीट एंड क्लीन है, कहीं से कोई बाल नहीं निकल रहे, क्योंकि हम बहुत ही क्लासी सोफेस्टिकेटेड सा हेयर डू यहाँ पे कर रहे हैं, बिल्कुल भी मैसी नहीं है। उसके बाद मेरे पास ये हेयर हेयर का एक एसेसरी था जो कि आर्टिफिशियल गजरा था। ये आप कभी भी यूज़ कर सकते हैं, तो मैंने एक ले लिया था, ये मैंने सदर बाज़ार से परचेज़ किया था। जो भी पिन्स हैं उसकी हेल्प से मैं बहुत ही अच्छे से इसको सिक्योर करने वाली हूँ। जितनी ज़्यादा से ज़्यादा पिन आपको लगे, जब तक आपका बन टाइट नहीं हो गया तब तक आप वो पिन्स लगाते रहिए, वरना आपका ये जो बन है वो आपके जो रियल बन है, रियल हेयर का बन है, उससे निकल सकता है। सो, उसके लिए आपको अच्छे से सिक्योर करना होगा। और यहाँ पे मेरा हेयर स्टाइल भी डन है। सो, अगर आप ऐसा नीट एंड क्लीन बन नहीं चाहते, आप इसके ऊपर मैसी बन भी बना सकते हैं, आप ओपन हेयर भी रख सकते हैं, according to occasion and according to dress आप इस मेकअप को क्रिएट कर सकते हैं। अब मैं थोड़ा सा एलोवेरा जेल ले रही हूँ क्योंकि मेरे पास हेयर स्प्रे नहीं था, और जो भी मेरे बेबी हेयर हैं उनको मैं सेटल डाउन कर रही हूँ, क्योंकि जैसा मैंने बताया कि मैसी अगर आपके बाल हो रहे हैं या निकल रहे हैं बाल इधर उधर तो ये लुक बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि मैंने एकदम इंडियन लुक क्रिएट किया है तो उसमें ऐसे ही थोड़ा सा अच्छा लगता है। आपने बहुत बार सेलिब्रिटीज़ को भी ऐसे करते देखा होगा। और अब मैंने पहन ली है ड्रेस और अब मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ अपना फुल लुक।
अगर आपको इस लहंगे का रिव्यू देखना है कि ये मैंने कहाँ से लिया, कहाँ से मंगवाया था, तो आपको कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगा वीडियो का। आप इस वीडियो को देखने के बाद वो वीडियो ज़रूर देखना। I hope ये लुक आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching, take care and bye bye.